जो होंगे अपेरिंग अधोग कांडिडेट्स होंगे उनको मौका दिया जाएगा और ये अधी सुचना निलगत हो गई है और इसलिए मैं इसकी परिक्षा अगर 20 तारीक को देंगे और हमारी परिक्षा भी अगर 20 तारीक हो है तो फिर से एक तक्राव की स्थिति उपन होती है और तुकि वो सिटेट की परिक्षा राश्ट्य अस्तर की परिक्षा है इसके मैं अपनी परिक्षा को कि तिथी में थोड़ा प्रिवर्तन करूंगा 24, 25, 26, 27, 24 दिन लगतार परिक्षा हो जाएगा जिससे की किसी को कोई कटनाई में इन्हीं चार तिथियों में मैं प्र इर्थियों की संख्या जो एक स्टें सीमा जो हमारी कापैसिटी है आवासन की चंटा है उसके सज्जादा अगर तो मैं ऐसा कर दो और इंटीग्रेटेड बीएड वालों को भी मौका दिया जाएगा मतलब जो एपीरिंग काडिएट है इंटीग्रेटेड बीएड के उनको जाता है जैसा कल वह ने पुछा भी सीटेट के विपरादिकारी आए थे प्रणाम जो है वह समय जो दिया गया है वी पहले भी परणाम आजाना जाना जाना इसा इसको रिखिया कर दिया जाएगा तो पहली बात तो मैंने पिछले प्रेस कॉन्फेंस में यह प्रस्ट कुछे आने पर मैंने बताया था कि अहर्ता संबंधी सबी कोई परिक्षा अगर हो तो उसमें एपिरिंग कैंडिडेट्स को हम लोग मौका देंगे और 31 अगस तक का उसका कट आफ डेट रखा गया था है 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 लेकिन अरफ माने जो और दारन भी जो दिया था वह मैंने बिएट का या इट की अगर कोई परिक्षा या फहल Mon queda है जिसका परिक्षा आफ लंबित गया और परिक्षा नहीं होई है तो नहीं सिती में वह हम 21 अगस्तक का समय दिया नहीं पर भी हमने यह नहीं कहा था कि पात्रता संबंधी परिच्छा के लिए यह लागो होगा मैंने यह कहा था अवर्ता संबंधी परिच्छा के लिए और यह सोच समझ करके ही कहा गया था यह नहीं कि मैं पात्रता संबंधी परिक्षात को लिए नहीं छूठ देना चाहता था, छूठ तो मैं सब के लिए देना चाहता हूँ, लेकिन छूठ देने का अधिकार जो है, वह सरकार नहीं किया सकती है। और इसलिए मैंने अहर्ता संबंधी कोई परिक्षा के लिए ये खुशना किया था। कुछ नासमझ लोग अपनी नासमझी में या अति उत्सा में आकर के इसको ये लोग पातरता संबंधी परिक्षा पर भी मान बैठे। अब उनकी ये नासमझी या ति उत्सा को मैं समझ सकता हूं। लेकिन कटनाई उससे नहीं है, कटनाई ये है कि उसके कारण ऐसे अफवा या ऐसे गलत पतलब उसका समझदारी से गलत समझ करके उसको जो सब लोगों ने ग्रामक न्यूज ने दिया सबको तो इससे एक महल खराब हुआ। वहां भी उसको भी लोग समझ सकते हैं उस सब बातों को लेकिन उसमें सबसे दुखत बात ये है कि ऐसे ना समझ लो जो कल को हो सकता है कि राज्य कर्मी भी बन जाए। अभिर्ति होंगे इसके अभी और वो अपमान जनक शब ऐसे ऐसे भाषा का प्रयोग करने लगे और मुझे कॉल भी करने लगे। ऐसे आच्रन करने वाले दुख जो ना समझ याति उत्साही वेक्ति हैं अगर ऐसे राज्य कर्मी अगर हो जाएंगे। क्या राज्य कर्मी के लिए ऐसा आच्रन मानने होगा। सुखारे होगा। नहीं सुखारे होगा। ऐसे अगर राज्य कर्मी अगर होते जो इस तरह का आच्रन समयधानिक संस्था के उपर समयधानिक प्ला अधिकारियों को उपर इस तरह का आरोप गलत आगो। और अपमान जनक्स शब्दों का प्रयोग करना उनसे जवाब सवाल करना गलत समझ करके अपनी नासमजी में करके ऐसा मिसकंड़क्ट जो करते हैं कोई सरकारी कर्मचारी तो उनको उनकी वर्खास्थी भी हो सकती है। तो क्या अगर राजय कर्मी को अगर बर्खास्थी हो सकती है ऐसे मामलों में तो क्या अभ्यर्थी के ऊपर कारवाय नहीं हो सकती है या नहीं होनी चाहिए। जो इस तरह नासमजी अपनी और के एक बात होती है। लेकिन उसके कारण से अपमान जलक सपनों का प्रयोग करना, उपहास करना, लांचन लगाना, मिध्या। यह उनके चित्र बतलाता है जो कि सरकारी कर्मचारी होने के लिए उप्रिक चित्र नहीं आई है। और हो सकता है कि इसकी खाम्याजां उन्हों को बहुतना पड़ा। जो ऐसे जो नासमज लोग अपने अती उत्साह में आ करके अनाव सनाव इस तरह की बात किये हैं। यह तो मैंने अपने उस पिछले PC के बारे में बताया उसके संदर्व में। कि मैंने अहरता संबंधी भोष्णा किया था अहरता संबंधी परिक्षा के लिए पातरता संबंधी परिक्षा के लिए नहीं। लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि मैं पातरता संबंधी परिक्षा के अभियत्यों को मौका नहीं देना चाहता था। मौका जरूर देना चाहता था लेकिन उसका निर्ण में राज्य सरकार को ही करना था और जब तक राज्य सरकार उसकी भोष्णा नहीं कर सकते हैं तब तक उसको ऐसा मौका मेरे स्थर से देना संभब नहीं है मैं चाह करके भी वैसा मौका नहीं दे सकते हैं कल हमारी बैठक सिक्षा विभाग के अपरमुके सचीव पाठक जी आये थे और उनके प्लादी क्रीटीम भी आई भी थी और हम लोग ने यहां पर आयोग में बैठक करके और सर्थ समत्थी से यह निर्ने लिया कि सीटेट चु और उनको मौका दिया जाएगा और यह अग्य सुचना निर्गत हो गई है और इसलिए मैं इसकी भुष्णा भी कर रहा हूं दूसरी बात कि यह परिक्षा जो है यह 20 अउगस्ट को हम दिया है और हमारी परिक्षा टियारी की जो परिक्षा है वो फुल से गोशित है 19-20 औ 26 तो अब मैं समझ सकता हूं कि अगर सिटेट अभिहर्थी को अगर मैं अपनी सिटेट की परिक्षा अगर 20 तारीक को देंगे और हमारी परिक्षा भी अगर 20 तारीक को है तो फिर से एक तकड़ाव की स्थिती उत्पन होती है और चुंकि वो सिटेट की परिक्षा चार दिन लगातार कर दिना मतलब कि जो अभी 26-27 है तो उसको बदल करके 24-25-26-27 चार दिन लगातार परिक्षा हो जाएगा जिससे कि किसी को कोई कटना ही नहीं हो और जैसा मैंने पहले भी स्पष्ट किया हुआ है मेरे विज्यापन में भी निकला हुआ है कि अगर अभियतियों की संक्या अधिक हो जाएगी तो मैं दो शिफ्ट में परिक्षा लूँगा उसकी बादता हो जाएगी और वैसी सिती में हमारा प्रयास रहेगा कि इन ही चार तितियों में मतलब 24, 25, 26, 27 इन ही चार तितियों में मैं प्रथम शिफ्ट एंड सेकंड शिफ्ट में करके तुनों शिफ्ट की परिक्षा इन ही चार दिनों में कर लूँगा अगर अभियतियों की संक्या जो एक स्टेन सीमा जो हमारी कपैसिटी है आवासन की जो चंपा है उसके अर्स सजादा अगर होगा तो मैं ऐसा कर दोंगा इसके अत्रिक्ट और भी लोग की जो की अमान की अभियतियों की उसके उन पर भी कुछ बिन्दों पर हुआ है जिसमें सबसे महत्रोन एक बिन्दू यह है कि इंटीग्रेट ब्येट के अभियतियों के लिए तो हम उनने पहले भी उन्दे रखाता है